हाँ तो दोस्तों, आज Kpi Green की बोनस इश्यू से रिलेटेड बोर्ड मीटिंग थी, तो वहाँ पे उन्होंने बोनस इश्यू का अप्रूवल दे दिया है और इसके में वो किस रेशियो में बोनस देने वाले हैं तो उससे रिलेटेड हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि इस कंपनी के अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर हम कंपनी के बोनस रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो 1:1 पे यहाँ पे कंपनी ने बोनस इशू किया है, यानी कि अगर आपके पास में 100 शेयर्स है तो आपको और 100 शेयर्स यहाँ पर मिलेंगे। तो देखिए बोनस में वो डेफिनेटली जो प्राइस होगी, अभी अगर सपोज 950 की प्राइस है तो उसके बाद में वो 475 के लगभग उसकी प्राइस हो जाएगी। तो देखिए मेरे ख्याल से अगर देखा जाए तो यहाँ पे अब बोनस इशू से रिलेटेड अभी सेबी ने बहुत सारे इशू देखे। अगर आप देखोगे अभी रिसेंटली is my trip का भी रिकॉर्ड डेट किया था और उसके बाद में अगर आप देखोगे जब मार्केट में बोनस इशू वाले शेयर्स नहीं थे तो अराउंड 20-25% हमें वहाँ पे जो कंपनी का स्टॉक प्राइस है वो हमें बढ़ता हुआ नजर आया था। तो देखिए डेफिनेटली सेबी को लग रहा है कि अभी बहुत सारी कंपनी बोनस को इशू कर लेती है, फिर उसके बाद में 1-1.5 हफ्ते तक वो बोनस के जो शेयर्स होते हैं वो शेयर होल्डर्स को क्रेडिट नहीं करते हैं, तो कहीं ना कहीं मार्केट में लिक्विडिटी काफी कम हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे अगर 1:1 का बोनस इशू है तो यहाँ पे जब रिकॉर्ड डेट होगी तो रिकॉर्ड डेट के बाद में जो 50% इसके टोटल शेयर्स होंगे वो मार्केट से यहाँ पे मार्केट से पूरे ये साफ हो जाएंगे, यानी कि मार्केट में नहीं रहेंगे, वो उसकी ट्रेडिंग मार्केट में नहीं हो रही होगी। जब तक ये कंपनी शेयर होल्डर्स को बोनस शेयर नहीं दे देगी तब तक मार्केट में वो लिक्विडिटी हमें आती हुई नजर नहीं आएगी। तो वहाँ पे अगर मार्केट में अगर 50% शेयर्स ही होंगे तो वहाँ पे डेफिनेटली अगर डिमांड अगर स्टॉक की ज्यादा होगी तो डेफिनेटली हमें वो स्टॉक हमें रैली होता हुआ नजर आएगा। और वैसे हमें बहुत सारे भी केसेज में होता हुआ नजर आ रहा है। और जैसे ही फिर उसके बाद में जब बोनस शेयर्स अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं उसके बाद में काफी ज्यादा सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिलता है। और हमने ऐसा भी देखा है कि बहुत सारे जो stocks अराउंड 20-30% अपने ऑल टाइम हाई से उसके बाद में गिरते हुए नजर आए हैं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पे बोनस को लेके यहाँ पे मार्केट काफी ज्यादा पॉजिटिव हो जाता है। और कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे अभी 850 के लगभग ये कंपनी ट्रेड हो रही थी एक हफ्ते पहले और अभी 950 पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे अपने ऑल टाइम हाई पे ये स्टॉक हमें बंद होता हुआ नजर आया है। और हो सकता है कि अगर यहाँ पे 1:1 पे बोनस इश्यू किया है तो कल इसे मार्केट और पॉजिटिव वे में ले सकता है और ये कहीं ना कहीं अपने जो 1000 रुपए के लेवल से जो ये कब्जे बनाने की कोशिश कर रहा है वो भी हमें बनाता हुआ नजर आए। तो देखिए एज ए बिजनेस अगर हम देखेंगे तो बिजनेस के अंदर हमें यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आता, लेकिन मेरे ख्याल से अगर देखा जाए तो ट्रेडिंग के point of view से यहाँ पे ऑलरेडी मुझे लगता है कि जो 10 से 15% का रनअप यहाँ पे पिछले एक हफ्ते में आया है तो वो चीजें ऑलरेडी यहाँ पे हो चुकी है। तो मेरे ख्याल से ट्रेडिंग point of view से आपने यहाँ पे पैसा नहीं डालना चाहिए, लेकिन long term point of view से यहाँ पे ये जो कंपनी है काफी अच्छे काम करती हुई हमें नजर आ रही है, काफी फोकस्ड यहाँ पे ये कंपनी नजर आती है। उस point of view से देखा जाए तो ग्रोथ ये इंडस्ट्री में काफी अच्छी अवेलेबल है। और प्रमोटर्स की अगर हम बात करेंगे काफी ज्यादा एग्रेसिव प्रमोटर्स हमें यहाँ पे कंपनी के नजर आते हैं, तो ये डेफिनेटली कंपनी आपके रडार पे होनी चाहिए। लेकिन बोनस के point of view से मेरे ख्याल से आपने ये कंपनी में पैसा नहीं डालना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि Kpi Green Energy से बोनस से रिलेटेड आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.